दोस्तों, 22 जून ज्येष्ठ पूर्णिमा की तिथि के दिन बस चुपचाप कर लेना। एक मुट्ठी हल्दी और दो लौंग वाला प्राचीन काल के समय का महा उपाय तुरंत ही जीवन के हर कष्टों से मिल जाएगी। आपको मुक्ति भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से खुशियों से भर जाएगा। आपका घर आपकी हर मनोकामना होगी पूरी। एक ही दिन के उपाय से बन जाओगे आप करोड़पति। दोस्तों, सनातन धर्म में एक वर्ष में बारह पूर्णिमा तिथि पड़ती है, लेकिन इनमें सबसे ज्यादा विशेष और खास महत्व ज्येष्ठ पूर्णिमा तिथि का माना जाता है, क्योंकि दोस्तों इस दिन भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी धरती पर वास करने आते हैं और अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। शास्त्रों में वर्णित है कि ज्येष्ठ पूर्णिमा तिथि के दिन भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न मुद्रा में होते हैं। वेद पुराणों में तो यहां तक वर्णित है कि ज्येष्ठ पूर्णिमा तिथि मनोकामना पूरी करने वाली पूर्णिमा तिथि होती है। यानी कि दोस्तों, इस दिन जो भी व्यक्ति भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की विधि विधान से पूजा पाठ करता है, उस व्यक्ति की जो भी मनोकामना होती है वह एक ही दिन की पूजा पाठ से पूरी हो जाती है। दूसरी तरफ शास्त्रों में वर्णित है कि अगर आप ज्येष्ठ पूर्णिमा तिथि के दिन विधि विधान से पूजा पाठ करते हैं तो आपको साल भर की बारह पूर्णिमा तिथि की पूजा का लाभ एक ही दिन की पूजा से मिल जाता है। इसीलिए दोस्तों, ज्येष्ठ पूर्णिमा तिथि को हमारे हिंदू धर्म में सबसे सर्वश्रेष्ठ पूर्णिमा तिथि माना जाता है। दोस्तों, 21 जून को पड़ने वाली ज्येष्ठ पूर्णिमा तिथि के बारे में हिंदू पंचांग में बताया जा रहा है कि इस पूर्णिमा तिथि का समय पूरे 122 वर्षों बाद आया है, जिस दिन 24 तरीके के शुभ योग बन रहे हैं, जिसमें महालक्ष्मी योग, धन योग, नक्षत्र योग, अमृत सिद्धि योग, बृहस्पति योग जैसे शुभ योग का निर्माण हो रहा है। और अगर इस पूर्णिमा तिथि के दिन आप ब्रह्म मुहूर्त में सोकर उठते हैं, पूरे दिन का व्रत रखते हैं, पूरे दिन भगवान विष्णु जी, माता लक्ष्मी जी की विधि विधान से पूजा पाठ करते हैं, तो न केवल आपको भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिलेगा, बल्कि आपको मोक्ष की प्राप्ति होगी। आपके लिए स्वर्ग के दरवाजे खुल जाएंगे, आपके घर की बरकत होगी, आपके घर की उन्नति होगी, आपके जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। लेकिन दोस्तों, अगर किसी कारणवश अगर आप इस ज्येष्ठ पूर्णिमा तिथि के दिन ब्रह्म मुहूर्त में सोकर नहीं उठ सकते हैं, किसी पवित्र नदी में जाकर स्नान नहीं कर सकते हैं, पूरे दिन विधि विधान से पूजा पाठ नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इस दिन चुपचाप तंत्र शास्त्र ज्योतिष शास्त्र के अनुसार एक मुट्ठी हल्दी और दो लौंग का उपाय विधि विधान से तंत्र शास्त्र के अनुसार कर लेते हैं, तो सिर्फ इतना ही उपाय करने भर से आपको साक्षात भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का वह आशीर्वाद मिलेगा, जिसके बाद न केवल आपके जीवन का हर कष्ट जड़ से नष्ट हो जाएगा, बल्कि इस उपाय को करने के बाद आपकी कोई भी मनोकामना हो, मान लीजिए आप लंबे समय से नौकरी की तैयारी कर रहे थे, आपकी नौकरी लग जाएगी, आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा, आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा।
माता लक्ष्मी जी की कृपा से इस साल आप करोड़पति बन जाएंगे। भगवान विष्णु जी की कृपा से आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा। आपके घर की बरकत होगी, आपके घर की उन्नति होगी, आपको अपने जीवन की समस्त प्रकार की परेशानी, कष्ट और दिक्कतों से मुक्ति मिल जाएगी। और इतना ही उपाय करने से मानकर चलिए, हमेशा भगवान विष्णु जी, माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद और वरदान आप पर और आपके परिवार पर बना रहेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि हल्दी और लौंग का उपाय करके आपको भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद कैसे मिल सकता है। तो देखिए दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, जो हल्दी होती है वह शुभ गुण का प्रतीक होती है। जब भी सनातन धर्म में कोई भी पवित्र और पूजनीय पूजा होती है तो उसमें हल्दी का प्रयोग जरूर किया जाता है। शास्त्रों में वर्णित है कि अगर माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी की पूजा में हल्दी का प्रयोग किया जाए तो उस पूजा का पलट करके एक व्यक्ति को अवश्य ही लाभ मिलता है। दिवाली हो गई, धनतेरस हो गई, भगवान विष्णु जी की कोई पूजा हो गई या माता लक्ष्मी जी की कोई भी पूजा हो गई, इसमें हल्दी का प्रयोग करना बहुत ही ज्यादा शुभ और कल्याणकारी होता है। दूसरी तरफ जो लौंग होती है दोस्तों, इसमें भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की दिव्य शक्तियों का वास होता है। शास्त्रों के अनुसार अगर आप माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी के सामने कोई भी पूजा पाठ करने जा रहे हैं, आप चाहते हैं कि एक ही दिन के उपाय से आपकी मनोकामना पूरी हो जाए, तो आपको माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी की पूजा में हमेशा लौंग का इस्तेमाल करना चाहिए। शास्त्रों में वर्णित है कि सही दिन पर सही मुहूर्त पर अगर आप माता लक्ष्मी जी, भगवान विष्णु जी की पूजा में लौंग का प्रयोग करेंगे तो वह पूजा तुरंत सिद्ध हो जाएगी। और दोस्तों, 22 जून को पड़ने वाली ज्येष्ठ पूर्णिमा तिथि का समय पूरे 122 वर्षों बाद आया है। और इस दिन अगर आप चुपचाप सिर्फ एक मुट्ठी हल्दी और दो लौंग का उपाय तंत्र शास्त्र और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कर लेंगे, जिसकी सारी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं, तो एक ही दिन के उपाय से आपको भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद और वरदान एक साथ प्राप्त हो जाएगा, जिसके बाद न केवल आपके जीवन का हर कष्ट जड़ से नष्ट हो जाएगा, बल्कि इस उपाय को करने के बाद आपकी कोई भी मनोकामना होगी वह पूरी हो जाएगी। आपके घर की बरकत होगी, आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा, आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे, आपके जीवन में धन की वर्षा होगी और आने वाले समय आपका बहुत ही कल्याणकारी होगा, बहुत ही सौभाग्यशाली होगा। इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद हमेशा आप पर और आपके परिवार पर बना रहे, भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करें, बहुत ही आगे जाएं, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जय भगवान विष्णु जी की, जय माता लक्ष्मी जी की, और कमेंट बॉक्स में अपनी राशि भी डाल दीजिएगा।
आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा जो इस पूर्णिमा तिथि के दिन करके आप लाभ पा सकते हैं, वह आकर हम आपके कमेंट की रिप्लाई में बता देंगे। लेकिन आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। सबसे पहला उपाय है भाग्य का साथ पाने का महा उपाय। दोस्तों, अगर आप यह बात नहीं जानते हैं तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, एक व्यक्ति के जीवन के भाग्य का राहु केतु का जो नियंत्रण होता है वह भगवान विष्णु जी के हाथों में होता है। आप चाहते हैं कि हमेशा आपका भाग्य आपका साथ दे, आपके राहु केतु की दशा हमेशा अच्छी बनी रहे। आप अपने जीवन में जो भी निर्णय ले उस निर्णय से सिर्फ आपको फायदा पहुंचे, तो सिर्फ आपको यह करना है कि इस पूर्णिमा की रात्रि को आपको अच्छी तरीके से नहा लेना है। आपके घर का जो भी पूजा घर है, जहां भी भगवान विष्णु जी माता लक्ष्मी जी की कला चित्र रखी है, वहां पर आपको जाना है। पूजा घर जाने से पहले आपको एक साधारण से डिब्बे में हल्दी भर देना है और आपको दो लौंग लेना है। पूजा घर पर सबसे पहले आपको घी का दीपक जलाना है। हल्दी के डिब्बे को दो लौंग को अपने हाथ में पकड़ना है और भगवान विष्णु जी के बीज मंत्र का जाप ग्यारह बार आपको करना है, क्योंकि भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी को ग्यारह नंबर बहुत प्रिय है। बीज मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। अब इस दो लौंग को आपको हल्दी के डिब्बे में डाल देना है और इस हल्दी के डिब्बे को आपको अपने उस कमरे में रख लेना है जिस कमरे में आप अपना सबसे ज्यादा समय बिताते हैं। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने इस पूर्णिमा तिथि के दिन कर दिया तो यह हल्दी का डिब्बा भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद आपके लिए बन जाएगा, जिसके बाद आपका दुर्भाग्य आपसे दूर हो जाएगा, आपका भाग्य आपका साथ देना शुरू कर देगा। भगवान विष्णु जी की कृपा से आपके नवग्रह प्रबल हो जाएंगे। आपके जीवन में आप जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। भगवान विष्णु जी की कृपा से फिर आपके जीवन में आपको सफल होने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। इस उपाय के बारे में हमने आपको ज्योतिष शास्त्र के अनुसार बताया है। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि इस पूर्णिमा तिथि के बाद भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी आपके घर पर वास करने आए, तो सिर्फ एक काम कीजिएगा कि 22 जून सुबह से लेकर शाम के बीच में आपको एक कटोरी में हल्दी का लेप बना लेना है और इस लेप से आपको अपने घर के मुख्य द्वार पर 11 स्वास्तिक के निशान बना देना है। शास्त्रों में वर्णित है कि अगर यह उपाय ज्येष्ठ पूर्णिमा तिथि के दिन किया जाए तो उस घर पर भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद बन जाता है। उस घर में खुद भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी वास करने आते हैं। उस घर की बरकत होती है, उस घर की उन्नति होती है। तो इस उपाय को करना मत भूलिएगा। दोस्तों, पहले आपके जीवन में धन आ रहा था, अब आपके जीवन में धन आना बंद हो गया है। पहले आपका व्यापार चल रहा था, अब आपका व्यापार चौपट हो गया है। आप आर्थिक कष्ट में फंसे हुए हैं तो समझ जाइए आपका शुक्र ग्रह कमजोर है। दोस्तों, जो शुक्र ग्रह होता है वह धन और संपदा का ग्रह होता है।
जिस व्यक्ति का भी शुक्र ग्रह उसका साथ देता है वह व्यक्ति अपने आप करोड़पति बन जाता है और शुक्र ग्रह का नियंत्रण माता लक्ष्मी जी के हाथों में होता है। और अगर आप चाहते हैं कि आपका शुक्र ग्रह आपका साथ दे, आपके जीवन में धन की वर्षा हो, आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाए, तो सिर्फ आपको यह करना है कि इस पूर्णिमा तिथि की रात्रि को आपको अच्छी तरीके से नहा लेना है। आपको एक हल्दी का डिब्बा लेना है जो पहले कभी इस्तेमाल ना हुआ हो और आपको दो इलायची लेनी है, क्योंकि दोस्तों इलायची जो होती है वह शुक्र ग्रह का कारक होती है। अब आपके घर का जो भी पूजा घर है वहां पर आपको जाना है, दो इलायची को और हल्दी के डिब्बे को अपने हाथ में पकड़ना है और माता लक्ष्मी जी के बीज मंत्र का जाप आपको ग्यारह बार करना है। बीज मंत्र है ओम महालक्ष्मी नमः। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, ओम महालक्ष्मी नमः। अभी दो इलायची को आपको हल्दी के डिब्बे में डाल देना है और इस हल्दी के डिब्बे को ले जाना है। आपको अपनी अलमारी में, अपनी तिजोरी में दक्षिण दिशा में आपको रख देना है। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने इस पूर्णिमा की रात्रि को कर लिया तो मानकर चलिए दोस्तों, ये इलायची और हल्दी अभिमंत्रित हो जाएगी, जो एक चुंबक बन जाएगी, जिसके बाद आपके जीवन में ये धन खींचने का काम करेगी। इस उपाय को करने के बाद आपके जीवन में चारों दिशाओं से धन खींचा हुआ चला आएगा। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी। माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपका शुक्र ग्रह आपका साथ देना शुरू कर देगा। आप धन संबंधित जो भी निर्णय लेंगे उस निर्णय से आपको फायदा पहुंचेगा। माता लक्ष्मी जी की कृपा से फिर आपके जीवन में आपको किसी भी प्रकार के आर्थिक कष्ट, आर्थिक परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। इस उपाय के बारे में हमने आपको तंत्र शास्त्र के अनुसार बताया है। दोस्तों, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद हमेशा आप पर बना रहे, भगवान विष्णु जी की कृपा से हमेशा आपका भाग्य आपका साथ दे और माता लक्ष्मी जी की कृपा से आप इस साल करोड़पति बन जाए, तो सिर्फ एक काम कीजिएगा कि इस पूर्णिमा के दिन घर पर ग्यारह रोटी बनवा लीजिएगा। हर रोटी पर थोड़ी सी हल्दी रख दीजिएगा और किसी भी गाय को अपने हाथों से इस ग्यारह रोटी को आपको खिला देना है। आप एक गाय को भी खिला सकते हैं, आप दो गाय को भी खिला सकते हैं, क्योंकि दोस्तों एक गाय में तैंतीस कोटि देवी देवताओं का वास होता है। गाय के गोबर में माता लक्ष्मी जी का वास होता है। भगवान श्री कृष्ण जो भगवान विष्णु जी का अवतार थे, वह सबसे बड़े गौ सेवक थे। और अगर कोई भी व्यक्ति ज्येष्ठ पूर्णिमा तिथि के दिन गाय को हल्दी और रोटी खिला देता है तो उस व्यक्ति को साक्षात भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद और वरदान एक साथ प्राप्त हो जाता है। उस व्यक्ति के घर की बरकत होती है, उस व्यक्ति के घर की उन्नति होती है। इस उपाय के बारे में साफ साफ ज्योतिष शास्त्र, तंत्र शास्त्र में लिखा हुआ है, तो इस उपाय को करना मत भूलिएगा।